दूसों आज किस वीडियो से बात करने वाला हूं Realme 9 Series के एक नए upcoming variant के बारा में जिसकी जो launch date है वो फिलाल यहाँ पर confirm हो चुकी है यह launch होने वाला है 12 में को अब यहाँ पर आज किस वीडियो आपको inform करने वाला हूं Realme 9 Series के नए variant के बारा में स्मार्टफन में क्या features होने वाले हैं क्या price point होने वाली है वीडियो को लास तक देखते रहेगा इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लिजेगा अब यहाँ पर मैं आपको यह इंफॉर्म कर दिया गया है यह smartphone launch होने वाला है 12 में को दोपहर के 12 बजे UK में अब यहाँ पर आपको यह इंफॉर्म कर दो UK से आपका क्या मतलब है यह smartphone इंडिया में आने वाला है और किसी अलग नाम से आने वाला है अब इसके सबसे पहले features के बारे मैं आपको इंफॉर्म करता हूं इस smartphone की डिजानिंग होगी अब Realme 9 5G smartphone और इंडिया में launch है UK में launch होने वाला है Realme 9 5G series UK में launch होने वाला है Realme 9 5G अब यहाँ पर यह Realme 9 5G इंडिया वाला Realme 9 5G नहीं है बलकि एक नया variant है और आपको काफी सस्ते price point पर काफी कम price point पर काफी दमदार processor इस smartphone में देखने को मिलेगा अब Realme 9 5G जो smartphone है इसमें आपको देखने को मिलने वाली है Qualcomm Snapdragon 695 का processor जो काफी अच्छी बात है 50 Megapixel का triple rear camera 120 Hz की refresh rate के साथ में LCD display 5000 mh की battery 18 watt का charger तो इससे यह confirm होता है कि यह smartphone बेसिकली एक सस्ता smartphone होने वाला है जिसमें आपको यह सभी features देखने को मिल जाएंगे जबकि अगर हम इसके कुछ features को बढ़ा दें तो यह smartphone इंडिया में Realme 9 Pro के नाम से launch हुआ है तो Realme 9 5G का यह जो variant है वो यहाँ पर 12 में को launch होने वाला है 12 बजे UK में और यह smartphone कहा जा रहा है कि इंडिया में भी launch होगा और यह smartphone पूरा possible है कि launch हो सकता है Realme 9S 5G smartphone के नाम से Realme 9S 5G के नाम से यह smartphone यहाँ पर इंडियन smartphone market में announce हो सकता है ऐसा कुछ कहा जा रहा है मैं आपको यह inform कर दूँ कि कहा जा रहा है कि यह smartphone बहुत सस्टे price point पर जाने वाला है UK में अगर हम UK की price को इंडिया प्राइस से convert करें जिस price point पर यह smartphone पर आ जा रहे कि launch होने वाला है की price point पर launch करना चाहिए क्योंकि इंडिया में competition काफी जाते है और Qualcomm Snapdragon 695 प्रोसेसर वाले smartphone इंडिया में बहुत जाते अबलेबल है जो कि आपको 15000 से नीची की price point पर देखने को मिल रहा है जैसे की Vivo T1 हो गया उसके साथ में आपको यहाँ पर IQ के भी smartphone देखने को मिल रहा है तो इसके इसाब से Realme को भी यहाँ पर यह सेग्मेंट में अपने काफी सरे अच्छे smartphone को उतारना चाहिए बाकी आपका क्या opinion है इस नए smartphone के बारे में क्या आप इस smartphone का इंडिया में launch होने के लिए wait करेंगे नहीं करेंगे अपना opinion है जरूर से comment box में comment करना मत बूलेगा दो वीडियो को लाइक करेंगा इसके साथ अगर आपने अभी तक यार चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चानल को अभी के भी सब्सक्राइब करेंगा